हेलो दोस्तों कैसे हो आप लोग उम्मीद आप लोग अच्छे होंगे दोस्तों लोग अक्सर छिपकली को देखते हैं जो की एक समान्य घटना मानी जाती है यहां तक की हमें पता है कि छिपकली को समान्य जीव जन्तु माना गया है लेगिन जीन जन्तों और मनुश्य के बीच परकरती का अपना एक अलग संबंद होता है ये बात चाहित कम ही लोग जानते होंगे सास्त्रों में चिपकली को एक बेहदी खाजीव माना जाता है सास्त्रों में चिपकली को देखने और उससे जुड़ी कई गतिविद्यों के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई है जिसकी जानकारी अगर आपको मालूम होती है तो आप अपने जीवन में हर बुलंदी को पा सकते है सास्त्रों में विख्यात सकुन सास्त्र के अनुसार चिपकली का किसी खास समय पर दिखना, जमीन पर दिखना, सरीर पर गिरना भविश्य में होने वाली सुब असुब गटनाओं की ओर इसारा करता है इसके अलावा चिपकली का सरीर के किसी खास अंग पर गिरना भी भविश्य में होने वाली सुब असुब गटनाओं को दर्साता है ये चीज आपने बहुत बार सुनी होगी कि दिबावली के दिन अगर चिपकली दिख जाए तो उसे मालक्समी का परतीक माना जाता है और ऐसा माना जाता है कि इस दिन चिपकली को अपने उपर गिर जाए तो घर में वर्सों तक के लिए सुख समर्दी आती है लेकिन आप शायद ही जानते होंगे कि चिपकली के एक परियोग के माध्यम से हम आने को लाप पा सकते है इसके संबन में एक बहुत ही असरदार टोटका हम आपके लिए लेकर आए है तो जानते हैं कि ऐसा कौन ससरल काम है जिसको करने से हम अपने किसमत बदल सकते है और साथ ही अपने जीवन में तरक्की को पा सकते है और जिससे अपने जीवन के तरक्की के मार्ग खुल जाए आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों को सेर कर दीजेगा और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन जरूर दबाईएगा दोस्तों आपको छिपकली दिख जाए तो सरल तोटका करके अपने जीवन में धन आओगा मन के मर्ग खोल सकते है तो जब भी आपको घर में छिपकली दिखे तो तुरंद भगवान की मूर्ति के पास रखा सिंदूर और चावल लाए और उसे दूर से ही छिपकली के उपर छिड़कते हुए जो कोई आपके मन में मुराद है उसको मन में बोले और ये काम ना करे कि आपकी मुराद पूरी हो जाए सास्त्रों में छिपकली को एक पूजनी प्राणी माना गया है इसके पूजन अर्चन से दन से संबंदित परिशानिया खताम हो जाती है और आपके जीवन में कभी भी कोई कर्ष्ट नहीं रहता लेकिन दोस्तों छिपकली आपके जीवन में कभी भी आती है लेकिन ऐसे नहीं कि आपने कभी भी दिवार पर छिपकली को देख लिया और आप ये उपायक करने लग जाए बलकि विशेश कर संध्यकाल के समय जब आप पूजा करने वाले होते हैं तो उस समय ही आपको ध्यान रखना चाहिए और ये उपायक करना चाहिए चिपकली एक ऐसा जीव है जो देखते ही लोगों को घीनाती है इससे डरके या इसे बगा कर आप अपना ही नुक्सान करते हैं क्योंकि दोस्तो इसे लक्समी का परतीक माना जाता है और इसकी पूजा करने से सुबसंकेत मिलते हैं लेकिन जब दिपावली की सफाई करें या जब भी कभी आप अपने घर में सफाई कर रहे होते हैं और आपके सामने मरी हुई छिपकली आ जाए तो ये एक असुबसंके कर दे यानि की जमीन में गड़्डा खोदकर उसको दबा लेना चाहिए इससे आप हत्या के पाप से बच जाएंगे और मातलक्स में भी आपसे नाराज नहीं होगी नहीं तो दोस्तो आपके जीवन में ऐसे कर्ष्ट आने लग जाते हैं जिसे आप अपने जीवन में सोच ह भी नहीं सकते कि क्या हो रहा है और क्या करने की वज़े से आपके जीवन में ऐसे संकेत आ जाते हैं इसी तरह दोस्तो आप बात करते हैं कि ऐसे कौन से संकेत हैं जिससे आप अपने जीवन में घटनाओ का अंदाजा लगा सकते हैं दोस्तो अगर आप खाना खा रहे होते ह और आपको किसी चिपकली की आवाद सुनाई देती है तो ये बहुत ही सुब माना जाता है ये आपके जीवन में अचाना कोई धन प्राप्त करने का संकेत देता है कोई सुब समचार मिलने का संकेत देता है या फिर ये कोई सुब फल मिलने का संकेत हो सकता है और अगर आपको छिपकली का कोई समागम दिख जाए तो इसका मतलब है कि आपका कोई पुराना मित्र आपसे मिलने वाला है और आपके जीवन में कोई संकेत मिल रहा है कि आप उचो ढूंड रहे है आप जिस व्यक्ति से मिलना चाहते थे कि वो व्यक्ति आपके सामने आए और अब आपको ऐसा लगेगा कि ये कैसे हो गया और इस परकार से आपके जीवन में नए संकेत दिखाई देंगे एक ऐसी भी चीज है अगर आपको सपने में छिपकली मरी भी दिखाई देती है तो इसका मतलब है कि आपके उपर कोई बड़ा कर्ष्ट आन वाला है या फिर आपको अपने जीवन में कुछ ऐसी खबर मिलने वाली है जिसका आपको पहले से कोई अंताजा ना हो ये हमारे अच्छे और बुरे दोनों सबाव से जुड़ी हुई है कहा जाता है कि अगर जाते जाते इनसान के हाथ या सर में छिपकली अचानक गिर जा जाती है तो ये बहुत ही सुब माना जाता है अगर आपको खाना खाते समय चिपकली दिखाई दे तो समझ लीजिए कि आपके साथ कुछ अच्छा होने वाला है लेकिन अगर आप खाना खा रहे होते हैं तो अचानक आपके पैरों में चिपकली आ जाती है तो कोई बिमारी आपके जिवन में आ सकती है माना जाता है कि अगर आपके घर में चिपकली हो और आप लोग आपस में बाते कर रहे हैं और उसी समय अगर चिपकली आवाज करे तो इसका मतलब है कि आप जो बात कर रहे है वो सच होने वाली है ये भी कहा गया है कि माते पर चिपकली गिरती है इसका मतलब है कि आपको बहुत ही जल्द धन की प्राप्ती होने वाली है साथ ही अगर चिपकली किसी भी कीड़े या पतंगे पर जप्टे और आप उसे देख लेते हैं आप उसके बीच में आ जाते हैं तो समझ लेजिए किसी धन के आगमन के साथ साथी धन का नुकसान होने के संकेत दिखाई दे रहे है अगर ऐसा संकेत मिले तो आपको इस बात को तुरंट समझ जाना चाहिए अगर आप अपने किसी कारिये ये तू जा रहे होते हैं और उस कारिये के लिए जैसे ही आप प्रस्थान करने वाले होते हैं बहुत ही कम ये होता है लेकिन जब भी आप प्रस्थान करने वाले होते हैं और दो छिपखिल्या आपके सामने लड़ती हुई दिखाई दे जाती हैं तो इसका मतलब है कि आप उस कारिये के लिए तो उसमें सफलता आपको मुश्किल से मिलने वाली है उसके लिए आपको काफी जायदा मैनत करने पड़ेगी आपको उस कारिये में सफलता मिले या ना मिले इस बात के ऊपर कभी भी आपको कोई बरूसा नहीं करना चाहिए आपके सरीर पर चिपकली गिर जाएं तो उससे भी आप कोई कई चीजों का पता लगा सकते हैं अगर चिपकली किसी के माते पर गिरती है तो धनला होता है अगर दाई ने कान पर गिरे तो आभुशुनों की पराप्ती होती है जबकि बाए कान पर गिरने से उम्र लंबी होती लेकिन अगर छिपकली आपके बाल में यानि विशेश कर महिलाओ के लंबे बाल होते हैं वैसे बालों में फर्ज जाती है या उस पर गिरती भी है तो संबल जाईए इसमें आपको कोई बुरी खबर आने के संकेत भी हो सकते है इसलिए दोस्तों यहां जरूर ध्यान रखना चाहिए आप अचानक अपने घर के पूजा घर में चिपकली देख लेते हैं तो वहां पर आपको गंगा जल का छिड़काव करना चाहिए और साथ ही आपको एक दीपक मातलक्समी का जला कर आपकी जो भी मनोवान्चित इच्छा है वो मातलक्समी से मांग लेनी चाहिए न अगर आपको लगता है कि बार-बार आपको अपने सपने में चिपकली जगडते हुए दिखाए देती है ऐसे सपने आपको बार-बार आते हैं तो इसका मतलब है किसी परकार के विवाद में आप फसने वाले है और उसका पूर्ण संकेत आपको मिल रहा है इससे आपको हो जाना चाहिए और आपको अपने जीवन में उसी के अनुरूप कारिय करने चाहिए ताकि आपको अपने कारिये में ऐसा फलता हाथ ना लगे आपको अपने कारिये में सफलता ही हाथ लगे दोस्तों आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट में जरूर बताए और हा स्क्राइब कर ले और बैल आइकन पर क्लिक कर ले ताकि हमारी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई एंड थैंक यू फूर वोचिंग माई वीडियो